दोस्तों, आजकल पूरी दुनिया में GenderInequality का इशू बहुत ज़ोर शोर से उठाया जाता है, लेकिन आज हम बात करेंगे एक ऐसी जगह की, ऐसे लोगों की जहां पर पुरुषों को पर्दे में रखा जाता है और स्त्रियों को हर कार्य करने की आज़ादी है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने channel subscribe नहीं किया तो channel subscribe कीजिए ताकि भविष्य में हम जब भी कोई नई वीडियो लेके आएँ तो आपको नोटिफिकेशन आए। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं पश्चिमी अफ्रीका में रहने वाली tuareg tribe की। हम बात करेंगे इस जनजाति के सभी कस्टम्स की। tuareg tribe में महिलाओं को अपनी मर्जी से कोई भी कार्य करने की आज़ादी है, लेकिन पुरुषों को पर्दे में रहना पड़ता है और कहीं भी आने जाने से पहले उनको इजाज़त लेनी पड़ती है। यहाँ की परंपरा के मुताबिक महिलाएं अपनी मर्जी से शादी कर सकती हैं। tuareg janjati में महिलाएं कभी भी चाहें तो पति को छोड़ सकती हैं। दोस्तों, इस पर अगर मैं अपना व्यू दूं तो GenderInequality हर तरह की गलत है। वो GenderInequality चाहे पुरुष को फेवर करे चाहे स्त्री को फेवर करे। दोस्तों, tuareg समाज में शादियां और तलाक काफ़ी आम बात है। यहाँ तलाक मिलने पर पत्नी के घर वाले जश्न मनाते हैं। तलाकशुदा महिलाएं किसी तरह का कोई पर्दा नहीं करती, क्योंकि दोबारा शादी के लिए उनका चेहरा पुरुषों को दिखाया जाना चाहिए। दोस्तों, tuareg समाज का मेन ऑक्यूपेशन खेती और जानवर है और ये लोग ज़्यादातर तंबुओं में रहते हैं। tuareg समाज में जब भी कोई तलाक होता है, घर यानी तंबू, खेत और जानवर, ये तीनों महिलाओं के पास रहते हैं और पुरुष ज़्यादा से ज़्यादा अपना पर्सनल ऊँट लेता है और उसे वापस अपनी माँ के घर रहने जाना पड़ता है। दोस्तों, tuareg समाज में बड़े फैसले लेने के लिए भी मर्दों को महिलाओं की इजाज़त लेनी पड़ती है। इस समाज की यह परंपरा बेहद पुरानी है और इसे आज भी यहाँ के लोग मानते हैं। ये अनोखी परंपरा महिलाओं को वो सारी आज़ादी देती है जो हमारे समाज में पुरुषों को प्राप्त है। दोस्तों, आज भी जवान होते ही लड़कों को पर्दा करने की आदत डालनी पड़ती है। दोस्तों, वैसे तो tuareg समाज के लोगों ने मुस्लिम धर्म अपनाया हुआ है, लेकिन इन लोगों के बहुत सारे कस्टम्स इस तरह के हैं जो विश्व के मुस्लिम समाज में अनएक्सेप्टेबल हैं। इसीलिए इस समाज को बोको हरम और आईएसआई जैसे संगठनों से खतरा है। दोस्तों, यही कारण है कि इस समाज में भी अब धीरे-धीरे हिजाब पहनने का चलन शुरू हो गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमारे द्वारा दी गई जानकारी से अगर आप संतुष्ट हैं, आपको पसंद आई है तो वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, channel subscribe कीजिए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।